नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आज के हमारे शो में जनता दरबार के। मैं हूं निखिल देव। आज हमारे साथ एक ऐसी पर्सनालिटी है जो अगर मैं कहूंगा वो मसीहा है उन दुखियों के। जहां पर भी मदद होती है वहां सबसे पहला नाम होता है डॉक्टर सैमुअल थॉमस जी। आज हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं, हम आपसे बात करेंगे, जानेंगे एक ऐसा मोटिवेशन। खास हम जो बात करने वाले हैं, मैं आपको टॉपिक पहले से ही बता देता हूं। मोटिवेशन पे हम बात करेंगे सर के साथ में। मोटिवेट कई लोगों का मानना होता है जिसके पास पैसा होता है वो मोटिवेट रहता है, लेकिन आज अगर देखा जा रहा है पैसा हो, नाम हो, शोहरत हो, उसके बाद भी व्यक्ति डिमोटिवेट हो रहा है। इन सारी चीजों पर चर्चा करने वाले हैं सर। सर आपका स्वागत है हमारे जनता दरबार न्यूज में। सबसे पहले जैसा कि मैंने दर्शकों को बताया है, मोटिवेशन की क्या विधि है, एक्चुअली क्या है मोटिवेशन?
मोटिवेशन तो सबसे पहले तो मैं जनता दरबार का धन्यवाद देता हूं और निखिल जी आपका भी कि आपने मुझे मौका दिया। मोटिवेशनल लोग इसको कई तरीके से गलत भी समझते हैं, इसका एक पॉजिटिव लुक भी है। जैसे आपने कहा कि पैसा हो गया अरे फिर तो हम मोटिवेट रहेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आपने कभी सोचा जवान बच्चे लोग इतने अच्छे अच्छे परिवार से आ रहे हैं जिनको माँ बाप ने बड़े प्रेम से उनको पाला, उनको पढ़ाया और आगे उनको भेजा, फिर बाद में एक खबर आती है कि उनका बच्चे ने आत्महत्या कर दी। कारण क्या है? पैसे की कमी नहीं। अच्छे पैसे वालों के घर के बच्चे आत्महत्या करते हैं। जैसे कि एक उदाहरण, एक बच्चा अपनी मम्मी से बोलता है कि मम्मी पैसे दे दो, मोबाइल खरीदना है। मोबाइल के लिए डेढ़ लाख रुपए वो लोग ट्रांसफर करते हैं और वो पिचानवे हजार में उसको बेच देता है। फिर घर पे बोलता है कि मेरा मोबाइल खो गया। क्यों कर रहा है ये? क्योंकि उसको कुछ गलत शौक चढ़ गए। जीवन एक ऐसा तोहफा है ईश्वर की तरफ से, उसको बिगाड़ना और बनाना आपके हाथ में है। तोहफा दिया है उसने आपको। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि आत्महत्या लोग इसलिए करते हैं, पैसे की कमी के कारण नहीं, कोई परिवार में किसी चीज की कमी रखी उसके कारण नहीं। व्यक्ति इसलिए आत्महत्या करता है क्योंकि उसके जीवन में एक रिश्ते की कमी है,
रिलेशन कहीं ना कहीं।
एक रिलेशन की कमी है। और वो रिलेशन माँ बाप पूरा नहीं कर सकते, वो रिलेशन बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड पूरा नहीं कर सकते, वो रिलेशन फ्रेंड्स भी पूरा नहीं कर सकते। उस रिलेशन को सिर्फ एक ही व्यक्ति कर सकता है, वो है परमेश्वर के साथ एक रिश्ता। जिस परमेश्वर ने आपको बनाया, जब आप उससे उसका अच्छा एक रिश्ता बना लेंगे तो आपको ये आत्महत्या के विचार नहीं आएंगे। मेरी इस जनता दरबार के द्वारा आपके पास एक मैसेज पहुंचाना ये है, जीवन में परमेश्वर ने आपको बहुत अच्छा मौका दिया है। एक बात तो ये ध्यान में रख लें, परमेश्वर ने जिसको भी बनाया गलती किसी को बनाने से नहीं की है। हर एक व्यक्ति को एक एक उद्देश्य के लिए बनाया है। तो अगर आप सोचते हो कि अरे मैं किस काम का हूं, मेरी दुनिया में क्या जरूरत है, ईश्वर को अगर जरूरत नहीं होती तो आपको इस दुनिया में लाता ही नहीं। बहुत जरूरत है उसको आपकी, आप उसकी नजर में बहुत बहुमूल्य हैं। अपने जीवन को please do not waste it as trash, but use it as a treasure. That is my prayer.
आ, बहुत अच्छे तरीके से आपने समझाया। साथ में अभी जैसे आ, मानसिक स्थितियां चल रही हैं दुनिया में, अगर हम देख रहे हैं तो प्राकृतिक आपदाएं आ रही हैं, जैसे तुर्की और सीरिया की इस समय हालत है, तो इस समय लोगों को क्या मानसिक स्थिति अपनानी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं दुनिया की हालत ऐसी हो रही है, एक तरफ वो अपनी निजी लाइफ से भी स्ट्रेस में है और प्रकृति की भी ये हालत है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या तालमेल बिठाए?
ऐसी स्थिति में सबसे पहले तो ईश्वर को धन्यवाद दें कि आप उस भूकंप में नहीं है, सबसे पहला। दूसरा, उन परिवारों के लिए दुआ करें जिन्होंने अपने प्रियजनों को खो दिया है इस भूकंप में।
राइट,
हम कम से कम दुआ तो कर सकते हैं। हर आदमी पैसे से तोलता है कि यार मैं कुछ दे नहीं पा रहा, आप दुआ दे सकते हैं कि हे ईश्वर, जैसे मेरे लाइफ में निखिल जी, जब भी मेरे सामने से कोई एम्बुलेंस जाता है, मैं उसमें जानता भी नहीं हूं मरीज कौन है, लेकिन मैं उस मरीज के लिए, उस परिवार के लिए दुआ करूंगा कि ईश्वर उन्हें शांति दे और उसके इलाज सही हो। अगर इलाज सही भी नहीं होता, अगर उसके जीवन में मृत्यु आती है, तो उस परिवार में शांति और आश्वासन बना रहे परमेश्वर।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। कहते हैं ना, हमेशा करती मदद दुआएं, चाहे जिंदगी की शाम आए, तो डेफिनेटली ब्लेसिंग का बहुत बड़ा पार्ट होता है सर।
करेक्ट।
और ये भी हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि आपकी जो, वैसे तो बताना नहीं चाहिए, कहते हैं कि दान इस हाथ से करो और इस हाथ को पता नहीं चलना चाहिए आपने कौन सा पुण्य किया है, लेकिन आप तो जग जाहिर हैं, लोग आपको इसी पर्सनालिटी से जानते हैं, तो आपके क्या क्या माध्यम होते हैं ताकि आपसे भी लोग प्रेरणा मिले लोगों को?
असहाय बच्चों को आप सेवा करें, उनकी सहायता करें, निराश्रित को आप सहायता करें। प्लीज किसी भी गरीब को ज्ञान मत दे, उसके लिए कुछ दुआ दे दे या उसके लिए कुछ दान दे दे। ज्ञानचंद भारत में बहुत है, लेकिन हमें दानचंद बनना है भाई।
राइट,
हम उनको दान दें ताकि हमारे दान से, जैसे कि एक उदाहरण है, एक भिखारी आता है और वो आपके सामने बोलता है कि सर मेरे को कुछ खाने के लिए मिलेगा, तो आप बोलते तेरे तो हाथ पांव सही है। तो मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं जनता दरबार के थ्रू, आपके पांच रुपए के लिए क्या वो गरीब हाथ पांव तोड़वा के आएगा क्या? उसके हाथ पांव को मत देखो, उसकी परिस्थिति को देखो, एक प्रेम भावना रखो। और प्लीज मेरी यही निवेदन है, संसार एक बहुत बड़ा परिवार है, हम हर एक को एक दूसरे की जरूरत है। आज निखिल को मेरी जरूरत है, कल मुझे निखिल की जरूरत पड़ेगी। Nobody is independent, we are all dependent on each other. Let us live in harmony, unity and love with one goal. सबसे बड़ा धर्म अगर दुनिया में है वो मानव धर्म है। अगर हम मानव की सेवा नहीं कर पाए तो धर्म किस बात का? धर्म तो हमें सिखाता है कि हम मानव की सेवा करें। मैं आपसे यही बोलूंगा, जहां पर भी भूकंप आ रहा है, जहां पर भी हम सोचते हैं कि एक कैलामिटी है, उसके बारे में न्यूज चैनल को देखकर सिर्फ देखते ना रहे, उस परिवार के लिए दुआ करें। आपसे हो सकता है उनके लिए कुछ गर्म कपड़े भेजे, आपसे हो सकता है उनके लिए कुछ दान भेजे, आप कर सकते हैं।
परमेश्वर आपको ये मौका देता है।
राइट, सही कह रहे हैं। वसुधैव कुटुंबकम, पूरा विश्व एक परिवार है। कहीं ना कहीं परिवारों में एक भाई दूसरे भाई से बात ही नहीं कर रहा है। सच्चाई तो ये है, मूल शाश्वत सत्य जो है ना वो प्रेम है, लव is God. आज का दिन भी वैलेंटाइन डे है। वैलेंटाइन डे में जनरली देखा जाता है कि अफेयर वाली कंसेप्ट है, कपल का ही होगा, जबकि वैलेंटाइन का अर्थ क्या है, लव का डे है। तो आज विशेष करके जो लव है, जैसा कि आपने कहा लव is God, उस लव को फैलाओ, आज उनसे भी आप मोहब्बत करो, प्यार करो, कहीं ना कहीं ऐसा संदेश है। तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे सर?
मैं ये कहना चाहता हूं सर, अपन दोनों तो प्रेम कर सकते हैं क्योंकि हमारे बीच में कोई रंजिश नहीं है, लेकिन आज जनता दरबार के द्वारा मैं एक मैसेज देना चाहता हूं, शत्रुओं से प्रेम करें,
राइट,
शत्रुओं से प्रेम करें। अगर आपने शत्रु से प्रेम करना सीख लिया तो आपस में प्रेम करना बहुत आसान हो जाता है।
हाँ, कहीं ना कहीं दुखती नस को अगर आप पकड़ते हैं तो डेफिनेटली कुछ आपको रास्ता मिलेगा।
Correct,
अभी क्या होता है कि आप उससे प्यार कर रहे हैं जिससे प्यार कर रहे हो, और जिससे जैसे ही नफरत है वो आपकी आंखों के सामने आ जाता है, तो आपका प्यार सारा साइड में हो जाता है।
correct,
तो कहने का जो मेन पार्ट है ये समझना होगा। सर ने बहुत अच्छी बात बताई है, जहां दुश्मन कहते हैं निंदा हमारी जो करे मित्र हमारा सोए, तो कहीं ना कहीं आप ऐसे कटे नहीं जो आपकी बुराई भी कर रहे हैं, आज उनके गले लगे, उनसे प्यार करें।
correct, correct.
सर I hope कि आप हमेशा हमारे स्टूडियो में आते रहेंगे, हमारे दर्शकों को भी आपसे मिलकर, आपसे रूबरू होकर बहुत अच्छा लगा होगा। Thank you so much.